ओम देवी प्रपन्नाति हरे प्रसीद प्रसीद मादर जगतोखिलस्य प्रसीद विश्वेश्वरि पाहि विश्वं त्वमेश्वरी देवी चराचरस्य। शरणागत दीनार्त परित्राण परायणे सर्वस्यार्ति हरे देवी नारायणि नमोस्तुते। मित्रों, भारतीय संस्कृति के अंदर नवरात्र एक ऐसा पर्व है जिसमें आप अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए भगवती से आराधना कर अपनी मनोकामना पूर्ति करवा सकते हैं। जी हाँ, भारतीय संस्कृति के अंदर ऐसे अवसर आते हैं, ऐसे मुहूर्त आते हैं जो सिद्ध मुहूर्त हैं और उनमें की गई कामना भगवती अवश्य पूर्ण करती हैं यदि आप व्रत का पालन करें। यानी व्रत संकल्प होकर यदि व्रत के द्वारा भगवती को प्रसन्न करने का प्रयास करते हैं तो नवरात्र भारतीय संस्कृति में वो पर्व है कि जो आपकी मनोकामना सिद्धि के लिए अद्भुत रास्ता बनाते हैं, अद्भुत संयोग बनाते हैं। नवरात्र भारतीय संस्कृति में दो बार तो मुख्य तौर पे आते हैं और दो बार गुप्त रूप पे आते हैं। तो भारतीय संस्कृति के अंदर चैत्र नवरात्र और शारदीय नवरात्र विशेष तौर पर बड़े विख्यात हैं। शारदीय नवरात्र बड़े ही विख्यात रूप से शास्त्र के अंदर व्याख्यान के तौर पर मिलते हैं, आख्यान बड़ा विचित्र तौर पर मिलता है और उनकी महिमा अपरंपार कही गई है शास्त्र के अंदर। दुर्गा सप्तशती में कहा जाता है कि जो शारदीय नवरात्र में भगवती की आराधना कर उन्हें समस्त रूप से आराधना कर समस्त व्रतों का पालन करते हैं, उनकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होती है। कहा गया है सर्वा बाधा विनिर्मुक्तो धनधान्य सुतान्विता मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशया। नवरात्र का अर्थ है नवरात्र, नव दिन नहीं है, नवरोज नहीं है, नवरात्र रात्रि का महत्व है। जो रात्रि में जागकर भगवती की आराधना करते हैं उनकी तमाम मनोकामनाएं पूर्ति को प्राप्त होती हैं। ऐसे शुभ योग बनते हैं कि जिस आकांक्षा से आपने व्रत किया है, शास्त्र में ऐसे मंत्र हैं कि जिसने जिस मंत्र उन मंत्रों का अनुष्ठान किया उसकी मनोकामना अवश्य पूर्ण। अनादिकाल से ये व्यवस्था चल के आई है। दो मुख्य नवरात्र होते हैं जिनमें चैत्र नवरात्र और शारदीय नवरात्र। चैत्र यानी करीब करीब मार्च और अप्रैल के आसपास जो आरंभ होते हैं, रामनवमी के अवसर पर जो मनाए जाते हैं, वो कहे जाते हैं चैत्र नवरात्र, जिसमें नया संवत आरंभ होता है। दूसरे होते हैं शारदीय नवरात्र जो दिवाली से पहले आते हैं, दिवाली से करीब करीब जो डेढ़ महीना करीब पहले आरंभ होते हैं, उनको शारदीय नवरात्र कहा जाता है। और शारदीय नवरात्र का शास्त्र में अनेक अनेक महत्व बताए गए हैं, तमाम मनोकामना पूर्ति के लिए अनेक अनुष्ठान बताए गए हैं। देखिए, नवरात्र है, नव दिन नहीं है, सबसे पहले तो ये समझ लें। और हमारे यहाँ तो कई विडंबनाएं ये चल गई हैं, कोई सात मना लेता है, कोई छह मना लेता है, कोई तीन मना लेता है और कोई सब अष्टमी को पूर्ण कर देता है, कई जगह नौवीं पूजी जाती है। अब प्रश्न ये उठता है कि कौन सा हम पूजें। देखिए, नवरात्र है, सात नहीं है।
आठ नहीं है, अष्टरात्रि नहीं है, महाअष्टमी जरूर है। महाअष्टमी का पर्व है उन नवरात्रों के अंतर्गत, महानवमी का पर्व है। तो नवरात्र जो है वो नौ दिन पर्यंत मनाना चाहिए। तो अपनी श्रद्धा के अनुसार, हाँ, बाकी अपनी अपनी परिपाटी जो चली आ रही है मैं उसको तोड़ने को नहीं कह रहा हूँ, परंतु आप पूजा करें, उस दिन भी बिल्कुल पूजा करें, परंतु नवमी को छोड़े नहीं। नवमी प्रसाद स्वरूप प्राप्त होती है। जो नवमी के दिन कहा गया है, इन नवरात्रों में महानवमी के दिन भगवती को पंचमकारों की आहुति देते हैं, वो साक्षात देवता बन जाते हैं। पंचमकार क्या है? वो यानी अपने काम क्रोध मद लोभ ईर्ष्या द्वेष, इनकी जो आहुति भगवती को समर्पित करते हैं वो साक्षात देवता बन जाते हैं और तमाम मनोकामनाओं को पूर्ति को प्राप्त होते हैं। लोग फंस गए कहीं और, पंचमकारों में उन्होंने मत्स्य मांस महीरा इनको बना दिया, परंतु वास्तविक अर्थ कभी मैं समझाऊंगा आपको कि पंचमकार क्या है, किनकी आहुति जानी चाहिए। तो यदि मैं आपको इस समय ये बताने का प्रयास कर रहा हूं कि नवरात्र है, श्रद्धा के साथ नौ दिन का व्रत करके आप अपने व्रत का को पूर्ण करने का प्रयास करें। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपकी मनोकामना पूर्ण ना हो। श्रद्धा के साथ मनाने का प्रयास करें और रात्रि में मनाने का प्रयास करें, कल्याण होगा। नवरात्र के समय में नव देवियों का पूजन करने का शास्त्र में बड़ा अद्भुत नियम है। वो नव देवी इस प्रकार से है: प्रथमं शैलपुत्री च, द्वितीयं ब्रह्मचारिणी, तृतीयं चंद्रघंटेति कुष्मांडेति चतुर्थकं, पंचमं स्कंदमातेति, षष्ठं कात्यायनीति च, सप्तमं कालरात्रि च, महागौरीति च अष्टमं, नवम सिद्धिदात्री च। यानी ये नव देवियों के नाम है, वास्तविक तौर पे कल्याण का मार्ग प्रशस्त करने वाली। देखिए, प्रथम शैलपुत्री, शैलपुत्री यानी वो भगवती कि जो साक्षात हिमालय की पुत्री के रूप में जिन्होंने जन्म लिया और शिव को प्राप्त करने के लिए यानी सत्य को प्राप्त करने के लिए साधना करी और अपने जीवन के वास्तविक उद्देश्य को साधना के द्वारा प्राप्त किया। प्रथम शैलपुत्री। द्वितीय ब्रह्मचारिणी, ब्रह्मचारिणी वो देवी जो ब्रह्म में आचरण करने वाली है, यानी एकनिष्ठ होकर सत्यनिष्ठ होकर संकल्प में आचरण करने वाली देवी, जो जो संकल्प होकर ब्रह्म में आचरण करेगा वही पूजनीय बनेगा। प्रथम शैलपुत्री, द्वितीय ब्रह्मचारिणी, तृतीय चंद्रघंटे। चंद्रघंटा भगवती का आराधना करने से समस्त जीवन में विजय की प्राप्ति होती है। शास्त्र में ऐसा नियम बनाए गए हैं, जब शत्रु बहुत परेशान कर रहे हो तो भगवती चंद्रघंटा, विजय नहीं मिल रही हो, आपके मुकदमे चल रहे हैं, कुछ चल रहे हैं, नहीं मिल रही है, तो भगवती चंद्रघंटा की आराधना करने से वो विजयनाद, शंखनाद, घंटनाद उत्पन्न होता है और वो विजय की तरफ जाता है। प्रथम शैलपुत्री च, द्वितीय ब्रह्मचारिणी, तृतीय चंद्रघंटे कुष्मांडेति चतुर्थकम। कुष्मांडा यानी ये ब्रह्मांड जो है वो कुष्मांड की तरह अंड स्वरूप आकार में, उसी से समस्त सृष्टि की जिससे उत्पत्ति हुई है, ऐसी भगवती की आराधना करने का जो नियम बताया गया है वो कुष्मांडा देवी की आराधना की जाती है। कुष्मांड पंचम स्कंद मातेति, यानी जो जगत माता है, जो अपने हाथ में हम सबको बच्चे के रूप में धारण करती है, ऐसी माता का वास्तविक रूप जो माता का स्वरूप हो सकता है स्कंद की जिनके गोद में है, यानी कार्तिकेय जिनकी गोद में, ऐसी माता का ध्यान करते हुए स्कंद माता का ध्यान किया। प्रथम शैलपुत्र स्कंद माता। षष्ठम कात्यायनी च, कात्यायनी ऋषि की जो पुत्री के रूप में उत्पन्न हो, यानी भक्त की कैसी भी मनोकामना हो, भक्त यदि भगवती के सामने जाकर ऐसी मनोकामना रखता है कि हे मां आप मेरी पुत्री के रूप में जन्म ले, तो ऐसी मनोकामना भी, यानी असंभव की मनोकामना भी भगवती पूर्ण करने वाली ऐसी कात्यायनी देवी की हम आराधना करते हैं। ऐसा स्वरूप भगवती कात्यायनी। सप्तम कालरात्रि च, कालरात्रि यानी दुष्टों का संहार करने वाली, कोई और शक्ति नहीं, जो साक्षात ऐसी भगवती हैं, रुद्र रूप धारण करती हैं और शत्रुओं का संहार करने वाले। देखिए संसार में यदि साधु है, मानव है, तो एक मान के चलिए कि शैतान भी होगा, बदमाश भी होगा, दुष्ट भी होगा, राक्षस भी होगा, उसका संहार करने वाली शक्ति कालरात्रि, ऐसी भगवती कालरात्रि। तो सप्तम कालरात्रि महागौरी च अष्टम, महागौरी जो ऐसी भगवती जब दुष्टों का संहार हो जाएगा तब वास्तविक सौंदर्य का उदय होगा। ऐसी महागौरी जिनको आराधना करने, जिनका दर्शन कर लेने मात्र से समस्त मनोकामनाएं अपने आप पूर्ति की तरफ चले जाती हैं, ऐसी महागौरी की हम अष्टमी के दिन आराधना करते हैं। और अंत में आती हैं भगवती, जिसको कहा जाता है नवम सिद्धिदात्री, सब सिद्धिदात्री यानी समस्त सिद्धियों की पूर्ति करने वाली। कैसी मनोकामना हो उन सब के समक्ष उस दिन जो सत्यनिष्ठ होकर संकल्प कर लेते हैं तो सब साक्षात सिद्धिदात्री देवी समस्त सिद्धियों की पूर्ति दे देती हैं। तो ऐसे है नवरात्र, इनमें जो व्रत का पालन करते हुए आराधना करते हैं, यज्ञ करते हैं, उनके जीवन में चमत्कार उपस्थित होता है।